वेल्काम टू गिरिन्टिरी पिलान नासरी तेक किसन भाई को स्वगात करती हूँ चोले गाईस आज हम फिर से गिरिन्टिरी पिलान नासरी पुरो घूम के देखा रही है और ये वीडियो पुरो देखते रहे है और ये जो पिलान्ट आप देखा रही है ये बारी, one sweet malt plant है और ये देख लिजिए कितना छोटा पेड़ है और इसका फूरूट देख लिजिए हम लोग एक सोटा सा गामला में फार्मिंग किया है और इसमें देखिए कितना छब फूरूट लागा हुआ है देख लिजिए और यह जो पिलांट आप देखा रही है यह बैनाना मैंगू पिलांट है यह भी हम लोग गामलावे राखा है देख लिजिए कितना छोटा छोटा गामला है और इसका उपर कितना चप फुरूट आया है देख लिजिए पेड़ का और यह पिलांट हम लोग आप लोग को देखाने के लिए हम लोग गामलावे का इसे राखना होगा क्या इसे पेड़ का टीटमेंट कारना होगा इसके बारे में पूटर डिटेसली देने बाला है और यह वीडियो आगे तक देखते रहे ठीके पहले यह जो है केजी फोर यह फूरूट में आपको लागबक तो अठ्र ग्राम तक तो हो जाएगा देख लिजिए यह अभी म्यास्च्वाड नहीं हुआ म्यास्च्वाड होने के बाद आपको एक किजी का उपर हो जाएगा और यह जो है थाई बैनना मैंगो पिलांट है और यह देख लिजिए थो लोग पेड़ तेयर कहते यह फूरूट पाकड लिया है देख लिजिए कितना छोटा है आप सोचिए पेड़ का हाइट तो आपको ज्यादा नहीं हुआ आपको 500 फिट का हाइट होगा यह देख लिजिए भेतना माल्टा पिलांट है यह भी बारी वान स्वीट नेम्मून क पिलांट फार्मिंग करने के लिए कौंटक कर भी सकते है मेरा कोलकाता ओएस बेंगल गिरिंटिरी प्लान नासरी से देख लिजिए और यह देख लिजिए सब पेड़ में फूरूट लागा हुआ है देख लिजिए अब इस सीजन चल रही है अब देख सकते है हम यह वीड प्रिया भी बहुत आच्चा है ठीक है मीटा जादा होती है इसमें बारिवान स्वीट माल्टा का इसका पीसे देख लिजिए पौईसे के तारा गोल होता है इसमें यह आमर बुली पिलांट है ठीक है और देख लिजिए हम लोग एक सोटा सा गामला के उपर राक्खा है द देख लिजह एक पेर्व में लगबक तो प्को पा चार-वास केजीत हो जाएगा और पीर का हाइट टो ज़्यादा नहीं होते को आट ड्ल थीहे होगा देख लिजिए यह पेलास्टिक के है टूटेगा नहीं डेख लिजिए और इसका ज्यादा मिट्टी का जोरूरत नही दिन में फुरूट आता है देख लीजिए ये भी देखा रहे है ये देख लीजिए कितना छोटा पेड़ है और इसका फुरूट देख लिए या भी इसको उपर से हर्वेस्टिंग श्टाटिंग है ठीक है और ये पूरा साल बढ़ फुरूट आता है इसमें हम लोगे सोटा कर दो के लेते हैं तो मेरे तरफ से आप फार्मिंग किजिए आपको बहुत ही अच्छा पोडेक्शन मिल जाएगा आप गामला में फार्मिंग गहां पर राग भी साकते हैं आपको ही पे हो जाएगा लेकिन इसमें पानी का जोरूरत ज्यादा पाड़ता है जो पेड़ आप लोग को देखा होंगी छब पेड़ में फुरूट भी है और यह देख लीजिए यह जो है यह वाल टाइम भेतनाम माल्टा प्लांट है ठीक है इसका भी देख लीजिए इसका पीछा का पाइसा कर दिनल नहीं है ए फुरूट का देख लीजिए मिया उआ हम लोगे छोटा सा लिरभ दोग में फार्मिंग किया है और इसमें बहुती अच्चा अच्छा फुरूट आया ईक मेने बाद तो हो जाएगा, दुछ लेधी है और यह फुरूट फूल में सवार होने के बाद इसका कालर प्रपीला कालर हो जाएगा और मीठे के बारे में हम बोलेंगे मीठा बहुत आच्चा है, ज्जादा मीठा हो ते इसमें कि बारिवान शी की माल्टा का और यह देख लिजिए वाल्डाइम भेतना माल्टा प्लांट है एक फुरूट में आपको लगबग तो अब फूल हर्वेस्टिंग नहीं हुआ अब हर्वेस्टिंग प्लाइं के बार इसका पीला कालर हो जाएगा और इसका पूरा साल बर इसमें फूरूट रहता है देख लिजिए फूरूट अभी छोटा है अब बड़ा नहीं हुआ अब बड़ा होने का बीज दिन लाग जाए एक पेड में कितना चाह से पूरूड लागा हुआ है अगर कोई किशन भाई फार्में करने के लिए कंटक्स कीजिए मेरा कोलकता ओएस बेंगल गिरिन टिरिपला नासरे से इसका पौद अभी मेरे पास अब लविन मी देगा ठीक है और देख लिजिए और यह जो बारी वान शीकी माल्टा का बोल रहे है इसको साल में एक ही पार आता है इसमें फुरूट ठीक है यह वाल टाइम बला नहीं है वाल टाइम बला जो है भेतना माल्टा प्लांट है और इसका फुरूट भी देखिए कितना अच्छा से पाकड लिया है यह जो है कौमुला का पेड़ है देख लिजिए इसमें भी बहुत चारी फुरूट लागा हुआ है और दूसरा जो है जांबुरा मैंगो प्लांट है यह देख लिजिए हम लोग कितना अच्छा से फार जब देखिए यह फुरूट में तो आपको स्वा सो गिरम तक हो जाएगा और कितना चोटा पेड़ में इसमें फुरूट भी देख लिजिए हम लोग नासरी में गामला के उपार एक एक करके फार्मिंग किया है अप लोग को देखाने के लिए और देख लिजिए कितना अ नाम है चाम्बूरा मैंगो प्लांट है इसका पाता भी देखिए सबसे मैंगो कतर आला घ्टी इसका पाता और यह पेड़ का हाइट आपको छो फिट का हाइट होगा ठीक है देख लिजिए बहुत चारी प्लांट भी अविलेबल मिलेगा मेरा नासरी से रेट डाइमान ग आपको दू मैने हो गई है कि मैंगो का बहुत चरी वाइटी एविलेबल मिलेगा जो प्लैंड आव ओडर करेंगी वह आपको मिल जाएगा एक दूपिस्केर के लिए कोरिया में भेश सकते हैं ज्यादा कर लेने के लिए हम लोग बाइरेल से भी भेश सकते हैं तो देख ल अंदिया मैं और यह वीडियो गाईस हम लक किया है कोई एडिटेंग शुका शाया ठीक है जै कोई दीदियो को देख सकते हीरो एक भी 20 का तेयर करा प्लांट नहीं है सब ग्राफ्टिंग करा करा प्लांट ही भी है मिलेगा जामबुरा मैंगो प्लांट है बारी वान शीकी माल्टा का प्लांट है देख लिजिए यह मेरे तरफ से फार्मिंग कीजिए घ्वार का उपर आपको बहुत यह अच्छा हम लोगे काट के आप लोग को देखाता है लेकिन यह पूरा हार्वेस्टिंग नहीं हुआ हार्वेस्टिंग होने के बाद आप लोग को काट के देखा होंगी ठीक है एक खा के आप लोग को देखा देखा होंगी ठीक है इसके मीठा कितना अच्छा होती है और यह यह हम लोग पूरा पेड़ आई से करके राखे हैं देख लिजिए यह है एक मैंगो का पेड़ है देख लिजिए इसमें फुरूट लागा हुआ है मीठा इमली बोलता है इसका देख लिजिए इसका पादा भी हम लोग गिराफ्टिंग किया है ठीक है यह कई भी से तैयार का प्लांट है लाटी भाला बांबू का प्लांट है यह पर मिलेगा आपको देखिए जो पेड़ आप लोग को देखाऊंगी फुरूट से भारा हुआ देखा रही है बारी वांट शीकिमार्ट इसका भी पोदा तो अभी अबेलेबल मिलेगा बाजर में एक फुरूट अभी बोड़ा हो गाई है लेकिन हम लोग इसमें प्याकिन काज दिया लेकिन इसका कालर बहुत आच्छा आता है ठीक है इसलिए हम लोग प्याकिन क शीकिया है वह आपको खोल के देखा हूंगे पहला इवाला देख लेजिए बारी वांच सिके मालटा का फुरूट देख लिजिए कितना अच्छा से पकड़ लिया है कि अगे देख लिजिए कि यह फुरूट देखिए कामरूट का प्लांट है ठीक है यह बहुत अच्छा फुरूट इसमाथ है और खाने के लिए इसका खाटा ज्यादा होती है और मेरा वीडियो गाई साथ चले तो निया फ्रेंट होतो सब्सक्राइब करके राखिए पहले वीडियो देखने के लिए अई है में बहुत अच्छा वीडियो यूटियूब में आप ड्लट करते हैं इसलिए अप सब्सक्राइब किजिए और और बहुत अच्छा पेड़ मेरे पास मिले गाप्लांट भी मेरे मेरे पास मिलेगा च्छों प्लांट आप ऑडर करेंगी वहापको मिल जाएगा लेकि कि मैं इसमें भी बहुत शारी प्लांट है अबलेवल मिलेगा देख लिए फॉल्वर का प्लांट है पुरा कैसारा कैसारा गाइस मेरा वीडियो आज चलागे तो सब्सक्राइब कीजिए और फॉल्वर की प्लाइट लेने के लिए कॉंटक कीजिए गाइस और पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक्यू यूट्यू गाइब एक्टिस